Hello friends, welcome to the video. आज हम इस वीडियो में काड़िज मेथट का प्रेक्टिस प्रोबम फोर्ट करने वाले. तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप चलने में सब्सक्राइब कर लिजे. क्योंकि इस चैनल पर हम BSE से रिलेटेड वीडियो सब्रोट करने वाले. अल्रेडी हमने बहुत सारी वीडियो सब्रोट कर रखी BSE से और आने वाली वीडियो भी आपकी BSE से रिलेटेड होगी. ठीके? तो question आपके पास है हाँपर. Show that the roots of the cubic x cube minus 3a square x minus 2a cube cos 3a equals to 0. आपको बताने कि जो इसके roots है वो 2a cos ही होंगे और 2a cos 2pi upon 3 plus minus a. एक root आपका यह होना चाहिए और बागी दो root आपके यह होना चाहिए प्लस और माइनस. ठीके? तो कैसे हम करेंगे solve? आपके पास x cube minus 3a square x minus 2a cube cos 3a. तो आपके देखो यहाँ x square की term नहीं है. तो जनरल आपका cardan method पर procedure लगेगा. तो क्या करेंगे? let x equals to u1 upon 3 plus v1 upon 3. ठीके? cubing both the side क्या आएगा? x cube u plus v plus 3 u1 upon 3 v1 upon 3. और यह आएगा आपका u1 upon 3 plus v1 upon 3. ठीके? a plus b whole cube का formula क्या होता? a cube plus b cube plus 3a square b plus 3b square a. common हमें निकाल लिया तो आपका यह बचा. left hand side ले जाओ. तो क्या आएगा? x cube minus time 3 u1 upon 3 v1 upon 3. और u1 upon 3 plus v1 upon 3 क्या आपके पास? x. तो यह आएगा x minus time u plus v equals to 0. ठीके? अब पहले equation तो आपकी यह वाली है. second equation क्यों सी है? आपकी यह वाली. ठीके? दोनों को compare करो. x का coefficient क्या आपके पास यहाँ पर? minus time 3 u1 upon 3 v1 upon 3. और यहाँ क्या है? minus time 3a square. तो यहाँ से आगया आपका u1 upon 3 v1 upon 3 equals to a square. और यहाँ क्या आगया? u plus v equals to 2a cube cos 3a. ठीके? अच्छा, इसको cubing both the side कर दो, क्या आएगा? uv equals to a की power 6. और यह तो आपका ऐसी रहेगा. ठीके? अब हम consider कर रहे हैं कि u and v are the roots of quadratic equation. u और v कह हम consider कर रहे हैं कि आपके roots हैं किसी quadratic equation की. और quadratic equation आपके t के terms पर है. t square minus time u plus v into t plus uv equals to 0. u plus v कितना आपके पास? 2a cube cos 3a. तो minus time 2a cube cos 3a into t plus uv कितना आपके पास? a की power 6 equals to 0. ठीके? तो इसकों कैसे solve परेंगे? t equals to minus b. तो यह आएगा आपके पास 2a cube cos 3a plus minus under root b square minus 4ac. ठीके? चैब b square क्या आपके पास यह चीज? तो 4a की power 6 cos square 3a b square minus 4ac. a आपके पास 1 है. c आपके पास a की power 6 है. upon क्या आएगा? 2a तो आएगा आपके 2. ठीके? फिर यहां से हमारे क्या हो सकता है? 4a की power 6 common ले सकते. तो क्या बनेगा आपके यहां से? 2a cube cos 3a plus minus 4a की power 6 cos square 3a minus 1. 4a की power 6 common common ले लिया. upon 2. ठीके? अंडरूट से बाहर निकालेंगे तो बनेगा आपका 2a की power 3. और 2a की power 3 आपका यहां पर भी है. तो common आपका आजाएगा. तो 2a की power 3 cos 3a plus minus यह बनेगा आपका अंडरूट cos square 3a minus 1. हमें पता है sin square a plus cos square a क्या होता है? 1. तो यह बनेगा आपका minus time sin square 3a. तो यह बन जाएगा आपका यहां पर अंडरूट minus time sin square 3a upon 2. तो 2 से 2 cancelled हो गया. यह बना आपका हैँआपका a cube cos 3a plus minus और यह हो जाएगा आपका iota sin 3a. अंडरूट से बाहर निकालेंगे तो आपका बनेगा iota sin 3a. तो यह चीज़ आपके यहां पर बनेगे. यह किसके equal है आपके? T के equal. तो दो root आपके यहां पर आगे. क्या है? एक u आया है आपका a cube cos 3a plus iota sin 3a. ठीक है? एक दूसरा root कौन सा है? v equals to a cube cos 3a minus time iota sin 3a. ठीक है? तो दो root आपके यहां पर बनेगे. अब x क्या था आपके पास? u1 upon 3 plus v1 upon 3. अब इसको में निकालेंगे. तो x किसके एकवल है? u1 upon 3 plus v1 upon 3a. ठीक है? तो यह आजाएगा आपके पास कितना? u कितना आपके पास? a cube cos 3a plus iota sin 3a. तो यह आएगा आपके पास यहां पर? a cube cos 3a plus iota sin 3a की पावर 1 upon 3. ठीक है? पर साथ में v1 upon 3 भी है. तो यह आएगा आपके पास cos 3a minus time iota sin 3a की पावर 1 upon 3. ऐसी चीज़ आपके पास है हाँ पर? ठीक है? हमने क्या करा है? इसमें 1 upon 3 under root का cube root ले लिया. तो आपके क्या बना है हाँ आपर? यह चीज़ आपकी बना है और a cube को हमने हाँ पर common ले लिया है. ठीक है? अच्छा, फिर क्या करेंगे हाँ आपर? a cube, आप क्या करेंगे हाँ आपके कॉस 3a को यहाँ लिख रहे है हम. cos 2n pi plus 3a. इस पर भी ऐसी करेंगे तो आपका positive quantity पर आएगा 2n pi. ठीक है? तो इसका क्या है आपका है हाँ पर? whole 1 upon 3 ठीक है? प्लस, इसको भी हम ऐसी लिखेंगे. यह आएगा आपका cos 2n pi plus 3a. minus time iota sin 2n pi plus 3a. और whole पर क्या आएगा आपका है आपका हाँ पर? 1 upon 3. तो यह चीज़ आपके हाँ पर बन की. हमने बस क्या करा? हमने 3a जो आपके हाँ पर एंगल थे उसको हम लिख दिया 2n pi plus 3a. 2n pi plus 3a यह सब हमने लिख दिया है. एक general solution हमने बना दिया है. आएगा आपके solve करके same ही. अगर n की हम कोई भी value रखे 0, 1, 2. आपका answer आपका same आएगा. तो एक किसके equal है? x के equal है. तो x equals to. यह आएगा आएगा आपके यह a की equal होगा. यह आपके a की equal होगा. क्योंकि a की power 1 upon 3 था आपके पास. तो यहाँ एगा a cos. आप इसकों करेंगे. dmobilistorm लगाएंगे. dmobilistorm में क्या होता था आपका? cos theta plus i sin theta की power n. तो यह होता था cos n theta plus i sin n theta. तो same आपके यहाँ पर लगेगा. यह बनेगा आपके 2n pi plus 3a upon 3. प्लस iota sin 2n pi plus 3a upon 3. ठीक है? यह चीज़ आपके बनेगी. फिर आप plus cos 2n pi plus 3a upon 3. माइनस time iota sin 2n pi plus 3a upon 3. तो यह चीज़ आपके यहाँ पर बनेगे. और n की value क्या आपके यहाँ? 0, 1 और 2. तीन आपको roots निकाल लें तो 0, 1 और 2 आपके हाँ बनेगा. ठीक है? तो iota sin 2n pi plus 3a upon 3. और minus time iota sin 2n pi plus 3a upon 3. प्लस 3 cancel होगा. और यह आपके दुनों add हो जाएंगे. तो बनेगे x equals to 2a cos 2n pi plus 3a upon 3. ठीक है? जाए n की value आपके 0, 1 और 2. तो 3 root कौन से आगे? अगर n की value हमारी 0 होगी. तो यह आएगा आपके हाँपर n की value 0 होगी तो आएगा 2a cos a. ठीक है? n की value जब आपके 1 होगी तो यह आएगा आपका 2a cos 2 pi upon 3. और 3 और 3 cancel होगे तो आपका आएगा a. n की value जब आपके 2 होगी तो यह आएगा आपका 2a cos 4 pi upon 3 plus a. तो यह चीज़ आपके हाँपर बनेगी. ठीक है? लेगिन आपको 4 pi plus 3 upon a यह आपको यहाँ क्या था? 2 pi upon 3 plus minus a. तो इसको हमें हाँपर लिख सकते हैं आपका 2a cos 2 pi minus time 4 pi upon 3 plus a. ठीक है? तो यह हो जाएगा आपका minus करके 2a cos 2 pi upon 3 minus a. तो एक root आपको यह आगया, एक यह आगया और यह आएगा. तो तीनों आपके हाँपर proof होगे. ठीक है? तो यह था हमारा question problem fourth. Thank you for watching the video.